नमस्कार रेम चन्द की अंसुनी कहानिया सुनाने के लिए आज हम एक बार फिर से हाजिर हैं यहाँ पर कुछ लोग अगर यहाँ जुड़ गए हों मुझे सुन पा रहे हूं तो लिख कर बताईए कोई हैं वहाँ पर कोई भी उपस्थित हूं अब तक शायद कोई जुड़े नहीं है मैं यहाँ से इन्डी पोड़कास्टर के फेस्बुक पेज से आप सभी का स्वागत करती हूं और जिसा कि हमने पिछले दो सब्ता से किया हुआ है हम यहाँ पर प्रेम चंद की अंसुनी कहानिया सुनवा रहे हैं तीन सब्ता बारा कहानिया बारा अलग-अलग आवाजें कुछ बहुत ही बहतरीन कहानिया हैं जो अब तक बहुत ज्यादा नहीं सुनी और पड़ी गई हैं हम उन सभी कहानियों को आप तक लेकर आए हैं और इसी कड़ी में पिछले दो सब्ताह गुरवार से रविवार हमारे साथ और भी लोग जुड़े हुए थे जिन्होंने कहानिया सुनाई और उनकी कहानिया सुनाने के अंदाज से बहुत प्यार से कहानियों को सुना गया, कहानिया पसंद की गई, कहानिया सुनाने का तरीका पसंद किया गया और ये सब्ता, आखिरी सब्ता है, जब हम कहानिया सुनेंगे और चार दिन आज, कल, पर्सु और अभिवार तक ये कारिक्रम हम लोग आगे जारी रखेंगे पुनम एहमद जी जुड़ गई हैं वे हमसे कह रही हैं हेलो, नमस्कार नमस्कार पुनम जी आपका स्वागत है चलिए अब हम आज का कारिक्रम शुरू करते हैं आज की कहानी हमें सुनवाएंगी हमारी टीम कहानी कलब से सदस्या है अनगा जोग लेकर वे गुड़गाओं से हमारे साथ जूड़ रही हैं और आज हमें वे प्रेम चंद की एक कहानी सुनाएंगी धोखा कहानी सुनाने से पहले मैं अनगा जोगले करका परिचे बता देती हूँ कुछ उनके बारे में बताती हूँ मैं वे कहती हैं वे पैशे से वे electronics इंजिनियर हैं लेकिन साहिती की और उनका जुकाव है तो प्यार के क्रोशिय से कल्पनाओं के धागे बुनकर वे कहानिया लिखती हैं अपनी मात्र भूमी के गौरवशाली इतिहास और पौरानिक पात्रों से उन्हें प्रेम है उन्ही पात्रों पर वे उपन्यास लिखती हैं वे अब तक प्रभुराम, अश्वत्थामा, बाजीराव, पेश्वा, यशोधरा और देव की पर उपन्यास प्रकाशित कर चुकी है केलाश मान सरोवर पर यात्रा व्रत्तान्त भी उनका प्रकाशित हुआ है लगो कठाओं में भी कलम चलाने की कोशिश करती है वे और इन दिनों एक कहानी संग्रह पर काम कर रहे है देखिए हमारे साथ और लोग जूड़ गए है और अनगा जोगले कर भी हमारे साथ जूड़ गई है तो मैं स्वागत करती हूँ अनगा जी का वे आए हमारे साथ नमस्कार अनगा जी आज हमारे साथ है और वे हमें कहानी सुनाएंगी धोखा इस कहानी का एक वाक्य में आपको पढ़कर सुनाती हूँ फिर उसके बाद यहांसे मैं माईक अनगा जी को सौप दूँगी परगीत का माधूर्य प्रभा को वेसुद किये देता था इसका रसज्य स्वभाव और उसका मधूर रसी लागान अपूर्व संयोग था तो आज यही अपूर्व संयोग हमारे साथ भी है कि अनगा जोग लेकर हमारे साथ हैं वे हमें प्रिम्चन की कहानी सुनाएंगी धोख स्वागत है अनगा जी नमस्कार मैं अनगा जोग लेकर आज आपको मुशी प्रेम्चन जी की कहानी अंसुनी कहानी एक अनोखी प्रेम कहानी है जो सुनाने जा रहे हूं जिसका शीर्शक है धोखा तो सुनते हैं सती कुंड में खिले हुए कमल वसंत के धीमे धीमे जोकों से लहरा रहे थे और प्रातर काल की मंद मंद सुनारी किरने उनसे मिल मिलकर मुस्कुराती थी राजकुमारी प्रभा कुंड के किनारे हरी हरी घास पर खड़ी सुन्दर पक्षियों का कलरा सुन रही थी उसका कनकवर्ण तन इनी फूलों की भांती दमक रहा था मानो प्रभात की साक्षाद सौमि मूर्ती है जो भगवान अंशुमाली के किरन करों द्वारा निर्मित हुई थी प्रभा ने मौल सीरी के वरुक्ष पर बैठी हुई एक श्यामा की और देखकर कहा मेरा जी चाहता है कि काश मैं भी एक चिडिया होती उसकी सहली उमा जो उसके पास ही खड़ी थी ने मुस्कुरा कर पूछा वो क्यों भला प्रभा ने कुंड की और ताक्ते हुए उत्तर दिया प्रुक्ष की हरी भरी डालियों पर बैठ मैं भी चह चाहती और मेरे कल्रों से सारा बाग गुण जुटता उमा ने छेड़ कर कहा नौगड की रानी तो ऐसे कितने ही पक्षियों का गाना जब चाहे तब सुन सकती है प्रभा ने संकुचित होकर कहा मुझे नौगड की रानी बनने की अभिलाशा नहीं है मेरे लिए तो किसी नदी का सुनसान किनारा ही काफी है एक वीणा और ऐसे ही सुन्दर सुहावने पक्षियों के संगीत की मधुर ध्वनी में ही मेरे लिए सारे संसार का एश्वर्य है प्रभा का संगीत पर अपरिमित प्रेम था वह पहुदा ऐसे ही सुख सपन देखा करती थी उमा प्रभा की बात का उत्तर देना ही चाहती थी कि इतने में बाहर से किसी के गाने की आवाज आई कर गए थोड़े दिन की प्रीती कर गए थोड़े दिन की प्रीती प्रभा ने एकाग्र मन होकर सुना और अधीर होकर कहा बहन इस वाणी में तो जादू है मुझसे अब बिना सुने नहीं रहा जाता उसे जाकर भीतर बुला लाओ ना उमा पर भी गीत का जादू असर कर रहा था बह बोली निस संदे हैं ऐसा राग मैंने भी आज तक नहीं सुना मैं अभी खिड़की खोलकर उसे बुलाए लाती हूं थोड़ी ही देर में रागिया भीतर आया सुन्दर सजीले बदन का नौजवान नंगे पैर, नंगे सर, कंधे पर एक मुरुक चर्म, शरीर पर एक गेरुआ वस्त्र और हाथों में एक सितार उसके मुखारविंद से तेज छिटक रहा था उसने दबी हुई दृष्टी से दोनों को मलांगी रमणियों को देखा और सिर जुका कर बैट गया प्रभा ने जिजकती हुई आखों से देखा और उसने भी दृष्टी नीचे कर ली तो उमा ने कहा योगी जी हमारे बड़े भागे कि आपके दर्शन हुए हमको भी कोई पद गाकर कुरुतार्थ कीजिए ना योगी ने सिर जुका कर ही उत्तर दिया हम योगी लोग नारायन का भजन करते हैं ऐसे ऐसे दरबारों में हम भला क्या का सकते हैं पर आपकी इच्छा है तो सुनिए योगी ने राग छेड़ दिया कर गए थोड़े दिन की प्रीती कहा वह प्रीती कहा यह बिच्रन कहा मधुबन की रीती कर गए थोड़े दिन की प्रीती कर गए थोड़े दिन की प्रीती योगी का रसीला करुण स्वर सितार का सुमधुर निनाद उस पर गीत का माधुर प्रभा को बेसुत किये देता था इसका रसज्य सभाव और उसका मधुर रसीला गान अपूर्व सयोग बना था जिस भांती सितार की ध्वनी गगन मंडल में प्रतिध्वनित हो रही थी उसी भांती प्रभा के रुदयों में लहरों की हिलोरें उठ रही थी वे भावनाएं जो अब तक शांत थी एका एक जाग उठी थी रुदय सुखसपन देखने लगा सती कुंड के कमल तिलिस्मी की परिया बन-बन कर मंडराते हुए भावरों से कर जोड सजल नयन हो कहते थे कर गए थोड़े दिन की प्रीती सुर्ख और हरी पत्यों से लदी हुई डालियां सिर जुकाए चहकते हुए पक्षियों से रो रो कर कहती थी कर गए थोड़े दिन की प्रीती और राजकुमारी प्रभा का रुदय भी सितार की मस्तानी तान के साथ बूंचता था कर गए थोड़े दिन की प्रीती प्रभा बगोली के राव देवी चंद की इकलोती कन्या थी राव पुराने विचारों के रईस थे ग्रिश्न की उपासना में लवलीन रहते थे इसलिए उनके दर्बार में दूर-दूर के कलावन और गवईये आया करते और इनाम एकराम पाया करते राव सहाब को गाने से प्रेम था बेस्वयम भी इस विध्या में निपुण थे यद्धिपी अब रुध्धावस्था के कारण यह शक्ति निशेश हो जली थी पर फिर भी विध्या के गूर तत्वों के वे पूर्ण जानकार थे प्रभाब आलेकाल से ही इनकी सहबतों में बैठने लगी कुछ तो पूर्वजन्म का संसकार और कुछ दिन रात गाने की ही चर्चाओं ने उसे भी इस फंद में अनुरक्त कर दिया था इस समय उसके सौंदरे की खूप चर्चा थी राव सहाब ने नौगड के नविवक और सुशील राजा हरिश्चंद्र से उसकी शादी पक्की की थी उभैपक्ष में तैयारिया हो रही थी राजा हरिश्चंद्र मेयो कॉलेज अजमेर के विध्यार थी और नई रोश्नी के भक्त थे उनकी आकांग्षा थी कि उन्हें एक बार कम से कम एक बार राजकुमारी प्रभा से साक्षातकार होने और प्रेमा लाप करने का अवसर दिया जाए किन्तु राव सहाब इस प्रथा को दूशित मानते थे ब्रभा राजा हरिश्चंद्र के नवीन विचारों की चर्चा सुनकर इस सम्मंद से बहुत संतुष्ट ना थी पर जब से उसने उस प्रेम में युवा योगी का गाना सुना था तब से वह तब से तो वह उसी के ध्यान में डूबी रहती उमा उसकी सहली थी इन दोनों के बीच कभी कोई परदा न था परंतु इस भेत को प्रभा ने उससे भी गुप्त रखा उमा प्रभा के सभाव से परिचित थी सो ताड़ गई परंतु उसने उवदेश करके इस अगनी को भढ़काना उचितना समझा उसने सोचा कि थोड़े दिनों में यह अगनी अपने आप ही शान्त हो जाएगी ऐसी लालसाओं का अंत्रपह इसी तरह हो जाया करता है किन्तु उसका अनुमान गलत सिद्ध हुआ योगी की वह मोहनी मूरत कभी भी प्रभा की आँखों से ना उतर दी और उसका मधुर राग प्रतीक्षन उसके कानों में गुंजा करता वह उसी कुंड के किनारे सिर जुकाए सारा दिन बैठी रहती कल्पना में वही मधुर रुधै ग्राही राग सुनती और वही योगी की मनोहारनी मूरती देखा करती कभी कभी उसे ऐसा भास होता कि बहर से हैं आवाज आ रही है वह चौक पड़ती और तृष्णा से प्रेरित होकर वाटिका की चार दिवारी तक जाती और वहां से निराश होकर लोटाती फिर आप ही विचार करती यह मेरी क्या देशा है? मुझे यह क्या हो गया है? मैं हिंदू कन्या हूँ माता पिता जिसे सौब दे उसकी दासी बनकर रहना ही मेरा धर्म है मुझे तन मन से उसकी सेवा करनी चाहिए किसी अन्य पुरिश का ध्यान तक मन में लाना मेरे लिए पाप है आह यह कलुशित रुदै लेकर मैं किस मुझे से पती के पास जाऊंगी? इन कानों से कैसे प्रणय की बाते सुनूंगी जो मेरे लिए व्यंग से भी अधिक कर्ण कटू होंगी इन पापी नेतरों से वहाँ प्यारी प्यारी जितवन कैसे देख सकूंगी जो मेरे लिए वज्र से भी रुदै भेदी होंगी इस गले में वे मृदल प्रेम बाहू पढ़ेंगे तो मेरे लिए लोह दंड से भी अधिक भारी और कठोर होंगे प्रिय तुम मेरे रुदै मंदिर से निकल जाओ यह स्थान तुम्हारे योग ये नहीं मेरा वशोता तो मैं तुम्हें रुदै की सेच पर सुलाती परन्तु मैं धर्म की रस्यों से बंधी हूँ इस तरह एक महीना भीप गया द्याहा के दिन निकटाटे जाते थे और प्रभा का कमल सा मुख कुमलाया जाता था कभी कभी विरह वेदना एवं विचार विपलो से व्याकुल होकर उसका चित जहता की वो सती कुंड की गोद में शांती ले किन्तु राव सहाव इस शोक में जान ही दे देंगे इस विचार से वह रुख जाती सोचती मैं उनकी जीवन सर्वस्य हूँ मुझे अभागिनी को उन्होंने किस लाड़ प्यार से पाला है मैं ही तो उनकी जीवन का आधार और अंतकाल की आशा हूँ नहीं नहीं यो प्राण देकर मैं उनकी आशाओं की हत्याना करूंगी मेरे रुदय पर चाहे जो बीते परंतु उन्हें ना कोड़ाऊंगी प्रभा का एक योगी गवईये के पीछे उनमत हो जाना कोई शोभा नहीं देता योगी का गान तान से इनके गानों से भी अधित मनोहर क्यों नहों पर एक राजकुमारी का उसके हाथों बिख जाना रिदय की दुरबलता प्रकट करता है राजा सहाथ के दरबार में विद्या की शौरी की और वीर्ता से प्राण हवन करने की चर्चान थी यहां तो दिन रात राग रंग की धूम रहती थी यहां इसी शास्त्र के आचारे प्रतिष्ठा के मसनत पर विराजित थे और उनी पर प्रशंसा के बहुमुल्य रत्न लुटाये जाते थे प्रभा ने प्रारंभ ही से इसी जलवायू का सेवन किया था और उस पर इनका गाढ़ा रंग चड़ गया था ऐसी अवस्था में उसकी ग्यान पिपासा ने यदि भीशन रूप धारण कर भी लिया तो आश्चर ही क्या था शादी बड़ी धूम्राम से हो गई राव सहाब ने प्रभा को गले लगा कर विदा किया प्रभा बहुत रोई उमा को वह किसी तरह न छोड़ती थी नौगड एक बड़ी रियासत था और राजा हरिश्चंद्र के सूप्रबंध से उन्नती पर था प्रभा की सेवा के लिए दासियों की एक पूरी फौज थी उसके रहने के लिए वह आनंद भवन सजाया गया था जिसके बनाने में शिल्प विशारोदों ने अपूर्वकोशल का परिचे दिया था शुरंगार चितुराओं ने दुलिन को खुब सजाया रसीले राजा साहब अधरामरुत के लिए विहल हो रहे थे अंतःपूर में गये प्रभा ने हाथ जोड़कर सिर जुका कर उनका अभिवादन किया उसकी आखों से आसू की नदी बह रही थी पती ने प्रेम के मद में मत होकर गुंगट हटा दिया वहाँ धीपक तो था पर बुझा हुआ फूल तो था पर मुर्जाया हुआ दूसरे दिन से राजा साहब की यह दशा हुई की भौरे की तरह प्रतीक शान इस पूल पर मंडराया करते न राजपाट की चिंदा थी न सैर और न शिकार की परवा प्रभा की वाणी रसीला राग थी उसकी चित्वन सुख का सागर और मुख चंद्र आमोत का सुहाव ना कुंच बस प्रेम मद में राजा साहब बिलकुल मतवाले हो गए थे उन्हें क्या मालुम था कि दूद में मक्षी है यहाँ असंभाव था कि राजा साहब के रुदय हारी और सरस्व्यवार का जिसमें सच्चा अनुराग भरा था प्रभाव पर कोई प्रभाव न पढ़ता प्रेम का प्रकाश अंधेरे रुदय को भी चमका देता है प्रभा मन में बहुत लज्जित होती वह अपने को इस निर्मल और विशद्ध प्रेम के योग न पाती इस पवित्र प्रेम के बदले में उसे अपने कृत्रिम रंगे हुए भाव प्रकट करते हुए मानसिक कश्ट होता था जब तक वह राजा साहब के साथ रहती उनके गले लता की भांती लिप्टी हुई घंटों प्रेम की बाते किया करती वह उनके साथ सुमन वाटिका में चुहल करती उनके लिए फूलों का हार गूत्ती उनके गले में हाथ डाल कर कहती प्यारे देखना ये फूल मुर्जान जाएं इन्हें सदा ताजा रखना वह चांदनी रात में उनके साथ नाओ पर बैठकर जील की सैर करती और उन्हें प्रेम का राख सुनाती यदि उन्हें बाहर से आने में जरा भी देर हो जाती तो वह मीठा मीठा उलाहा ना देती उन्हें निर्डै और निश्ठुर कहती उनके सामने वह स्वयम हस्ती उसकी आखें हस्ती और आखों का काजल हस्ता किन्तु आह जब अकेली होती उसका चंचल चित उड़कर उसी कुंड के तट पर जा बैठता कुंड का वह नीला नीला पानी उस पर तैरते हुए कमल और मौल सिरी की व्रुक्ष पंतियों का सुन्दर दृष उसके सामने आखों के सामने आ जाता उबा मुस्कुराती और नजाकत से लचकती होई आ पहुँचती तब रसीले योगी की मोहिनी छवी आँखों में आविराजती और सितार के सुलसित सुर गूंजने लगते कर गए थोड़े दिन की प्रीती कर गए थोड़े दिन की प्रीती तब प्रभा एक दीर्ग निश्वास लेकर उठ बैठती और बाहर निकल कर पिंजरे में चहकते हुए पक्षियों के कल्रव में शांती प्राप्त करती इस भांती यह सपन भी तिरोहित हो जाता इस तरह कई महिने बीद गए एक दिन राजा हरिश्चन्र प्रभा को अपनी चित्रशाला में ले गए उस चित्रशाला के प्रथम भाग में एतिहासिक चित्र थे सामने ही शूर वीर महाराणा प्रताप सिंग का चित्र नजर आया मुखार विंदर से वीरता की जोतिस फुटित हो रही थी तनिक और आगे बढ़कर दाहिनी और स्वामी भक्त जगमल वीरवर सांगा और दिलेर दुर्गादास विराजमान थे बाई और उदार भीमसी बैठे हुए थे राणा प्रताप के सम्मुख महराष्ट केसरी वीर शिवाजी का चित्र था दूसरे भाग में तर्मयोगी क्रिष्ण और मर्यादा पुरुषवत्तम राम विराचते थे शतुर्चित्रकारों ने चित्र निर्मान में अपूर्व कौशल दिखलाया था प्रताप के पाद पद्मों को चूमा और वह क्रिष्ण के सामने देर तक नेत्रों में प्रेम और शद्धा के आसू भरे मस्तक जुकाये खड़ी रही उसके रुदय पर इस समय कलुशिक प्रेम का भय खटक रहा था उसे मालूम होता था कि यह उन महापुर्षों के चित्र नहीं बलकि उनकी पवित्र आत्माएं हैं उन्ही के चरित्द से भारत वर्ष का इतियास गौरवान वित है बे भारत के बहुमूल्य जातिये रत्न उच्च कोटी के जातिये समारक और गगन भेदी जातिये तुमल ध्वनी है ऐसी उच्च आत्माओं के सामने खड़े होते उसे संकोच होता था वह आगे बढ़ी तो दूसरा भाग सामने आया यहां ज्यान मैं बुद्ध योग साधना में बैठे हुए दिखाई पड़े उनकी दाहिमी और शास्त्रागे शंकर थे और दाश्निक दयानंद भी एक और शांतिपत गामी कबीर और भक्त रामदास यथा योग के खड़े थे एक दिवार पर गुरु गोविंद अपने देश और जातिपल बड़ी चड़ने वाले दोनों बच्चों के साथ विराजमान थे तो दूसरी दिवार पर वेदान्त की जोती फैलाने वाले स्वामी रामतिर्थ और विवेकानंद विराजमान थे प्रभा ने इनके चर्णों पर मस्तक डेका वह उनके सामने सिर्ना उठा सकी उसे अनुभव होता था कि उनकी दिव्य आँखें उसके दूशित रुदय में चुभी जाती है इसके बाद तीसरा भाग आया जहां प्रतिभाशाले प्रतिभाशाली कवियों की सभा थी सर्वोच स्थान पर आदिकवी वालमी की और महरशी वेद्व्या सुशोबित थे दाहिनी और श्रंगार रसके अद्वितिय कवी काली दास थे बाई तरफ कंभीर भावों से पूर्ण भवभुती निकट ही भरत्रुहरी अपने संतोश आश्रम में बैठे हुए थे दक्षिन की दिवार पर राष्ट भाषा हिंदी के कवियों का संबेलन था सरुदय कवी सूर तेजस्वी तुलसी सुकवी केशव और रसिक बिहारी यथा ग्रम विराजमान थे सूर्दा से प्रभा का अगाध प्रेम था वह समीब जाकर उनके चर्णों पर मस्तक रखना ही चाहती थी कि अकस्मात उन्हीं चर्णों के सम्मुक सर जुकाए उसे एक छोटा सा चित्र दिखाई पड़ा प्रभा उसे देखकर चौक पड़ी यह वही चित्र था जो उसके रदय पट पर खिंचा हुआ था वह खुलकर उसकी तरह ताक न सकी गभी हुई आँखों से देखने लगी राजा हरिश्चंद्र ने मस्कुरा कर पूछा इस व्यक्ति को तुमने कहीं देखा है क्या इस प्रश्ण से प्रभा का रुढ़े कांप उठा जिस तरह ब्रुक शावक व्यात के सामने व्याकुल होकर इधर उधर देखता है उसी तरह प्रभा अपनी बड़ी बड़ी आँखों से दीवार की और ताकने लगी सोचने लगी क्या उत्तर दूँ इसको कहीं देखा है उन्होंने यह प्रश्ण मुझसे क्यों किया कहीं ताड तो नहीं गए हे नारायन मेरी पत तुम्हारे हाथ में है कैसे इंकार करूँ उसका मुख पीला हो गया सिर जुकाकर श्रीन सर में बोली हाँ ध्यान आता है कि कहीं देखा है पर इस चन्र ने फिर पोचा अच्छा कहां देखा है प्रभा के सिर में चक्कर आने लगे बोली शायद शायद एक बार यह गाता हुआ मेरी वाटिका के सामने जा रहा था उमा ने बुला कर इसका गाना सुना था हरिश्चंद ने पूछा कैसा गाता था कैसा गाना था प्रभा के होश उड़ गए सोचती थी राजा के इन सवालों में जरूर कोई बात है देखूं मेरी लाज रहती है या नहीं बोली उसका गा करका क्या गाता था प्रभा ने सोचा इस प्रश्ण का उत्तर देदू तो बाकी क्या रहता है उसे विश्वास हो गया कि आज कुशल नहीं है वह छत्की और निखर निरखती हुई बोली सूर्दास का कोई पत था शायद हरिश्चंद्र ने कहा यह तो नहीं कर गए ले दिन की प्रीति यह सुनकर प्रभा की आँखों के सामने अंधेरा चा गया सर घूमने लगा वह खड़ी ना रह सकी पैट गई और हता शोकर बोली हां यही पत था फिर उसने कलेजा मजबूत करके पूछा बहला आपको कैसे मालूम हुआ हरिश्चंद्र बोले वह योगी मेरे हां अकसर आया जाया करता है मुझे भी उसका गाना पसंद है उसी ने मुझे यह हाल बताया था किन्तु वह तो कहता था कि राजकुमारी ने मेरे गानों को बहुत पसंद किया और पुन्हा आने के लिए आदेश किया रभा को अब सच चाक्रोद दिखाने का अवसर बिल गया वह बिगड़कर बोली यह जूट है मैंने उससे कुछ नहीं कहा हरिश्चंद्र बोले यह तो मैं पहले ही समझ गया था कि यह उन महाशय की चाला की है डींग मारना गवईयों की आदत है परंतु इसमें तो तुम्हें इंकार नहीं ना कि उसका गाना बुरा न था प्रभा बोली ना अच्छी चीज को बुरा कौन कहेगा भला हरिश्चंद्र ने फिर पूछा है फिर सुनना चाहो तो उसे बुलवाओं सिर के बल दोड़ा चला आएगा क्या उनके दर्शन फिर होंगे इस आशा से प्रभा का मुखमंडल विक्सित हो गया परंतु इन कई महिनों की लगातार कोशिश से जिस बात को भुलाने में वह फिंचित सफल हो चुकी थी उसके फिर नवीन हो जाने का उसे भै हुआ बोली इस समय गाना सुनने को मेरा जी नहीं चाहता राजा ने कहा यह मैं न मानूंगा कि तुम और गाना नहीं सुनना चाहती मैं उसे अभी बुलाए लाता हूँ जहां करकर राजा हरिश्चंद्र तीर की तरह कमरे से बहार निकल गए प्रभा उन्हें रोक ना सकी वह बड़ी चिंता में डूबी खड़ी थी रुदय में खुशी नहरें बारी बारी उठती थी मुश्किल से कुछ दस मिनट बीते होंगे कि उसे सितार के मस्ताने सुर के साथ योगी की रसीली तान सुनाई दे कर गए थोड़े दिन की प्रीति कर गए थोड़े दिन की प्रीति वही रुदय ग्राही राग था वही रुदय भ्रेधी प्रवा वही मनोहर था और वही सब कुछ जो मन को मोह लेता था एक शण में योगी की मोहिनी मूर्पी दिखाई दी वही मस्तानापन वही मत्वाले नेत वही नैना भिराम देवताओं का सा रूप मुख मंडल पर मंद मंद मुस्कान थी प्रभानी उसकी तरफ सहमी हुई आखों से देखा इताईक उसके रुदय उचल पड़ा उसकी आखों के आगे से एक परदा हड़ गया प्रेम विहलो आखों में आशु भरे वह अपनी पती के चरणार विंदो पर गिर पड़ी और गदगद कंठ से बोली प्यारे प्रियतम राजा हरिश्चंद्र को आज सच्ची विजय प्राप्त हुई उन्होंने प्रभा को उठा कर छाती से लगा लिया दोनों आज एक प्राण हो गए राजा हरिश्चंद्र ने कहा जानती हो मैंने यह स्वांग क्यों रचा था गाने का मुझे सदा से व्यसन है और सुना है तुम्हें भी इसका शौक है तुम्हें अपना रुदय भेट करने से पहले मैं एक बार तुम्हारा दर्शन आवश्चक प्रतीत हुआ और उसके लिए सबसे सुगम उपाय यही सूच पड़ा प्रभा ने अनुराग से देखकर कहा योगी बनकर तो तुमने जो कुछ पा लिया वह राजा रहकर कदापी न पा सकते अब तुम मेरी पती हो और प्रियतम भी पर तुमने मुझे बड़ा धोखा दिया और मेरी आत्मा को भी कलंकित किया इसका उत्तरदाता कौन होगा भला तो यह थी मुझे प्रेम चन जी की कहानी धोखा एक बहुत ही अनोखी प्रेम कहानी धन्यवाद इंडी पोस्ट कार्टर एंड प्यूस जी जो आपने मुझे यह कहानी दिल्ली की कपकपाती ठंड में यह गुन-गुनी कहानी पढ़ने क अनिगा जी बहुत ही सुंदर कहानी और बहुत तरी अच्छे तरीके से आपने सुनाई हमें बड़ा मज़ा आया और यह धोखा जो था बड़ा प्यारा सा धोखा था प्यारा सा धोखा इतना प्यारा धोखा मिले तो कोई क्यों ना धोखा खाना चाहेगा बहुत संदर कहानी सुनाई आपमें आपने बहुत अच्छ है से सुनाया जबकि इसमें कठी शब्द बहुत सारे थे, औक दम पुरानी जो हिंदी है, जो अभी तो प्रयोग नहीं होती है लेकिन बहुत पुराने-पुराने शब्द थे, कठिन शब्दों को भी आपने बड़े अच्छे से लिया कैसा लग रहा था आपको, जैसे मुखार बिंद से वीरता की जो तीस फूर्टित हो रही थी पुपारानी को पन्यास लिखती हूं तो उस समय की भाशा ही लिखती हूं, तो मुझे बहुत अच्छा लगा, आलगे पीच में कहीं तो भी मेरा स्क्रीन उपर नीचे हो गई थी तो मेरे को एक सेकेंड रुखना पड़ा बीच में उसके लिए मैं माफी चाहती हूँ तर मुझे बहुत मज़ा आया हाँ था भी बड़ा ही मज़दार और कुछ कुछ शब्द तो बड़े बड़े अट्रिक्टिव से थे जैसे एक लाइन थी चतुर चित्रकारों ने चित्र निर्मान में अपूर्व कौशल दिखाया कुछ ऐसा था जी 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 सारे इंफेक्ट सारी ही लाइने बहुत मतलब य उस कहानी में एक जगे छोड़ दिया जाए तो कहीं उर्दु शब्द नहीं है शुद्ध हिंदी है सब जगे उन्होंने शुद्ध हिंदी लिए यह बात सच्छे किसे बहुत संदर सारिदय कवी सूर तेजस्वी तुलसी सुकवी के शव और यह उनकी जो भाशा है ऐसा ल एक शन में योगी की मोहिनी मूर्ती दिखाई दी वही मस्ताना स्वरू वही मत्वाले नेत्र वही नयना भी राम देवताओ कासा स्वरू इतनी पोईटिक इतनी कविता मैं भाशा है वो अपने आप से एकदम से जूड लेती है जी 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 आपको इस कहानी में क्या सबसे अच्छी बात लगे आप पताना चाहेंगे मुझे एक तो भाशा ही बहुत पसंद आई और जिस तरह से कहानी में जो रह से धोका रह से छुपा हुआ है कई बार ऐसे लगता है कि राजकुमारी हरी राजा हरी चनर को धोका दे रही है क्योंकि उसके मन पर किसी और का बिल्कुल बिल्कुल मैं भी आप आपकी इस बात से सहमत हूं कि कहानी सुनते समय यह नहीं सूचा था कि इस तरह इसकान्त होगा और राजा स्वाय महर के उसे कहेंगे करके कि वह तो मैं ही था अच्छा और वह लास्ट में भी कहीं बोलते नहीं मुझे कि वह मैं था पट वो लिखा इस तरह से है वो लिखा इस तरह से last paragraph कि समझ आ जाता है कि राजा ही योग है और पहचान में बड़ी अच्छे से बना उनकी बातों से पहचान लेती है उस तान से राजकुमारी उसको पहचान लेती है कि यहीं राजा है जी जी कर गाए थोड़े दिन प्रीटी प्रीटी यह तो बहुत लिए और आपने दो बार जैसे कहा है हर जगे पे थोड़ा सा कविता में तरह से आपने भी कहा हूँ उसको तो बड़ा सुंदर लग था सुनने में था वह कहानी में एक ही बार है लेकिन मैंने उसको बढ़ने के लिए प्रेम चंजी से माफी मांगूँगी मैंने इसमें कुछ शब्द अपने तरफ से जोड़ने पड़े क्योंकि जब आप नरेट करते हैं तो उसमें कुछ कहीं कहीं जोड़ना पड़ता है बहुत अच्छा लग रहा था हमें भी सुनने में बड़ा मज़ा आया बहुत अच्छे से आपने कहानी सुनाई बहुत बहुत धन्यवाद आपको इंडी पोड्कास्टर की तरफ से कहानी कलब के संपूर्ण ग्रूप की तरफ से आपको बहुत धन्यवाद आप हमारे साथ जुड़ी हैं हाँ पर कहानी सनाई सभी लोग पड़े ध्यान से सुन रहे थे उत्सायतो कर अपने कमेंट भी लिख रहे थे सभी शोताओं को भी धन्यवाद जी मैं आपको इकादे कमेंट पढ़के सुनाती हूँ जैसे यहां पर दीप्ती मित्तल जी ने लिखा है नमस्ते स्वागत है पुजा जी और अनगा जी सुश्मा गुपता जी कह रही है अच्छी शुरुवात अनगा जी और पुनम एहमद जी ने कहा है ब्यूटिफुल नरेशन सभी को बहुत सारा धन्यवाद है आगे दीप्ती मित्तल जी कहती है बहुत संदर कहानी और वाचन तेंक यू और पुनम एहमद जी भी कहती है बहुत संदर कहानी सुष्मा तेलंग जी कहती है वाह दित्ति मितल जी कहती है interesting story पल्लवी अमिर जी कहती है interesting और अंत में दिब्या राकेश जी हमसे कहती है बहुत अच्छी तरह सुनाई आपने तो बहुत सारे लोगों ने हमारे साथ जुड़कर आज कहानी सुनी हमका लौरे कहानी लेकर के आएंगे आप लोगों के समख शौर आप हमारे साथ इसी तरह जुड़े रहिए आपका प्यार हमें देती रहिए आपकी कमेंट्स हमें बहुत हिम्मत बंदाते हैं उटसाह बढ़ाते हैं हमारा बहुत सारा धन्यवाद सभी श्रोताओं को सारी ओड्यून्स को हमारा धन्यवाद है हम फिर आपसे मिलेंगे कल तब तक आप सभी को नमस्कार आपका संचालन भी बहुत अच्छा रहा धन्यवाद धन्यवाद बहुत बहुत धन्यवाद आनिवादी